भाइयों और बहनों, Prayagraj की प्रतिष्ठा यहाँ के बुद्धिजीवी लोगों, यहाँ की संस्कृति, साहित्य और कला प्रेम से भी है। आप सभी प्रबुद्ध लोग इस बात से तो परिचित है कि बदली विश्व व्यवस्था में भारत का मजबूत होना कितना जरूरी है और मजबूत भारत सशक्त Uttar Pradesh के बिना संभव ही नहीं है। आज जो घोर परिवारवादी आपके पास आकर वोट मांग रहे हैं, वो कभी सशक्त और आधुनिक Uttar Pradesh का निर्माण नहीं कर सकते, क्योंकि ये लोग कैसे हैं? ये ऐसे लोग हैं जो अफवाहवादी है, ये ऐसे लोग हैं जो पलायनवादी है। इतना ही नहीं, ये ऐसे लोग हैं जो घोर अंधविश्वासी भी हैं। क्या किसी अंधविश्वासी को Uttar Pradesh का नौजवान स्वीकार कर सकता है? कर सकता है? ये कैसे लोग हैं, उनका अंधविश्वास कैसा है, कुर्सी न चली जाए इसके लिए ये लोग नोएडा नहीं जाते, बिजनौर नहीं जाते। क्या ये Uttar Pradesh के लोगों का अपमान है कि नहीं है? अपमान है कि नहीं भैया? बिजनौर से जो टैक्स आता है उसमें तो मलाई मारने को तैयार, नोएडा से जो टैक्स आता है उसमें मलाई मारने को तैयार, लेकिन वहां के लोगों को मिलके जाना, उनके सुख दुख पूछना, उसमें अंधविश्वास आड़े आ जाए। क्या ऐसे लोग Uttar Pradesh का भला कर सकते हैं? आधुनिक Uttar Pradesh बना सकते हैं? 21वीं सदी के आधुनिक होते Uttar Pradesh को ऐसा नेतृत्व कभी भी मंजूर नहीं हो सकता। ये लोग क्या कभी UP के युवा का, यहां के नौजवान का, उनका सोच क्या है, उनका मन क्या है, क्या ये अंधविश्वासी लोग समझ सकते हैं? समझ सकते हैं?
आप मुझे बताइए, जिनकी सोच ऐसी हो वो UP को आधुनिक बना पाएंगे, UP का भला कर पाएंगे, नौजवानों को समझ पाएंगे?